हेलो एवरीवन, मैं हूं CA Saurabh Singh Baghel and welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, जो लोग किसी वजह से इस एग्ज़ाम में पास नहीं हो पाए हैं, मैं स्पेसिफिकली बात कर रहा हूं MP board क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स की, है ना, MP board क्लास ट्वेल्थ और कॉमर्स ग्रुप के, ठीक है। इसमें से पास जो लोग नहीं हो पाए हैं या सप्लीमेंट्री है जिनकी, तो मान लो या तो ruk jana nhi स्कीम में होंगे वो, ruk jana nhi, या फिर सप्लीमेंट्री का एग्जाम देंगे, ठीक है। तो इसके लिए क्या है, इसके लिए मैंने जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनके लिए वीडियो ये बनाया हुआ है। तो इसमें आपको मैं यहाँ पर Business Studies की बात करूंगा। Business Studies के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। हर चैप्टर से आपको पाँच छः क्वेश्चंस बताए जाएंगे, किसी से छः होंगे, किसी से चार पाँच होंगे। तो इस तरीके से ऑन एन एवरेज पांच क्वेश्चन बताए जाएंगे। अगर आप ये पढ़ लेते हैं तो पास हो जाएंगे आप बहुत आसानी से। न सिर्फ पास हो जाएंगे बल्कि आप 80 से ज्यादा स्कोर भी कर सकते हैं, 80 प्लस मार्क्स से ज्यादा स्कोर भी कर सकते हैं। सो, इन वीडियो जिस जितने क्वेश्चंस मैं बता रहा हूं, इतने क्वेश्चंस अगर आप करके जाते हैं तो आप बहुत अच्छा स्कोर कर पाएंगे। तो ध्यान से देखिएगा ये वीडियो और इसके क्वेश्चंस मैं हिंदी में भी बोल दूंगा। तो पहला जो चैप्टर है आपका nature and significance of management, eight marks का है। इसमें चार चार नंबर के दो क्वेश्चंस हैं। आपको ये बात पता होनी चाहिए, जितने नंबर का क्वेश्चन उतने पॉइंट्स कम से कम हमें लिखने हैं एग्जाम में। तो पहले मैनेजमेंट क्या है, what is management and characteristics of management. Hindi में कहेंगे कि प्रबंध किसे कहते हैं एंड प्रबंध की क्या विशेषताएं हैं। दूसरा इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट, यानी प्रबंध का क्या महत्व है। Differentiate between administration, management and organisation, यानी प्रशासन, प्रबंध और संगठन में क्या अंतर है। उसके बाद describe the levels of management, यानी प्रबंध के कितने स्तर होते हैं उनका वर्णन करना है। Explain the primary function of management, प्रबंध के प्राथमिक कार्यों के बारे में बताइए। And explain the secondary function of the management, प्रबंध के द्वितीयक या सहायक कार्यों के बारे में बताइए। एंड ऑब्जेक्टिव्स ऑफ मैनेजमेंट। ये हो गए। इतने क्वेश्चंस अगर आप कर लेते हैं तो आपके पूरे ये आठ नंबर यहाँ पर मिल जाएंगे। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के लिए मैं अलग एक वीडियो बना दूंगा, उसमें सभी चैप्टर्स के ऑब्जेक्टिव को इंक्लूड कर लिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला चैप्टर जो है आपका principle of management. Principles of management आठ नंबर का चैप्टर है, एक ऑब्जेक्टिव आएगा, दो नंबर का एक क्वेश्चन और पांच नंबर का एक क्वेश्चन। तो इसमें आपसे पूछा जा सकता है कि what do you mean by principles of management. Principles of management यानी प्रबंध के सिद्धांत से आप क्या समझते हैं।
फिर टेलर और फेयोल के प्रिंसिपल में डिफरेंस है ना, यानी टे, टेलर और फेयोल के सिद्धांतों के मध्य अंतर, difference between time study and motion study, यानी समय अध्ययन एवं गति अध्ययन के मध्य अंतर। उसके बाद हेनरी फेयोल के कोई छह प्रिंसिपल आप पढ़ लीजिएगा, फोर्टीन प्रिंसिपल्स हैं हेनरी फेयोल के, इसमें से सिक्स प्रिंसिपल आप पढ़ लेंगे। फिर characteristics of principles of management, यानी प्रबंध के सिद्धांतों की क्या विशेषताएं हैं, इतने क्वेश्चंस आप जरूर पढ़ के जाइएगा। अब आते हैं चैप्टर नंबर थ्री, बिजनेस एनवायरनमेंट पे है। पांच नंबर का चैप्टर, एक नंबर का ऑब्जेक्टिव और दो दो नंबर के दो क्वेश्चन आएंगे। तो बिजनेस एनवायरनमेंट से आप क्या समझते हैं, ऐसा सवाल आ सकता है, यानी व्यावसायिक परिवेश से आप क्या समझते हैं। इंपॉर्टेंस ऑफ बिजनेस एनवायरनमेंट किसे कहते हैं, मतलब क्या है, दो पॉइंट्स लिखने के लिए आएगा। लिबरलाइजेशन यानी उदारीकरण, प्राइवेटाइजेशन यानी निजीकरण और ग्लोबलाइजेशन यानी वैश्वीकरण, ये क्या समझते हैं, ये दो नंबर में आएगा। तो ऐसे आएगा कि what do you mean by liberalisation, Hindi में उदारीकरण से आप क्या समझते हैं। What do you mean by privatisation, निजीकरण से आप क्या समझते हैं। What do you mean by globalisation, वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं। Explain the managerial response to change in business environment, यानी बदलते व्यावसायिक परिवेश में प्रबंध की प्रतिक्रिया के बारे में बताइए। तो ये चीजें आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, उसके बाद आते हैं chapter number four. Chapter number four जो कि है प्लानिंग, हिंदी में नियोजन। दस नंबर का आना है, इसमें तीन ऑब्जेक्टिव आएंगे, एक दो नंबर का क्वेश्चन आएगा और एक पांच नंबर का क्वेश्चन आएगा। तो पहला सवाल है राइट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ प्लानिंग, यानी नियोजन से आप, नियोजन की क्या विशेषताएं हैं। दूसरा कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ आइडियल प्लानिंग, एक अच्छी प्लानिंग की क्या विशेषताएं हैं, दोनों में ध्यान दीजिएगा। What is characteristics, what are the characteristics of planning, ये अलग चीज है, and what are the characteristics of ideal planning, ये अलग चीज है। फिर लिमिटेशंस ऑफ प्लानिंग, यानी कि नियोजन की क्या सीमाएं हैं। फिर difference between rules and policies, difference between rules and policies, नियम एवं नीतियों के मध्य क्या अंतर है। Difference between policy and strategy, यानी कि नीतियां एवं रणनीति के मध्य क्या अंतर है, और उसके बीच उसके बाद इंपॉर्टेंस ऑफ प्लानिंग। तो ये क्वेश्चंस आप पढ़ लीजिएगा, इसमें से ही आपका सारा कवर हो जाएगा। उसके बाद आते हैं अगला चैप्टर है चैप्टर फाइव, ऑर्गेनाइजिंग। ऑर्गेनाइजिंग के बारे में अगर हम बात करें तो टेन मार्क्स का क्वेश्चन, चार चार नंबर के दो क्वेश्चन आने हैं और दो नंबर का ऑब्जेक्टिव आएगा। तो differentiate between functional structure and divisional structure, यानी कि कार्यात्मक संरचना एवं प्रभागी संरचना के मध्य क्या अंतर है। Difference differentiate between formal organisation and informal organisation, यानी कि आ, क्या बोलेंगे इसको, औपचारिक संगठन तथा अनौपचारिक संगठन के मध्य क्या अंतर है, difference between decentralisation and delegation of authority यानी कि विकेंद्रीकरण एवं भारार्पण में क्या अंतर है। उसके बाद importance of delegation of authority यानी कि भारार्पण का क्या महत्व है एंड डिसेंट्रलाइजेशन का क्या महत्व है, यानी विकेंद्रीकरण का क्या महत्व है। ये क्वेश्चन कर लेंगे, इससे बाहर कुछ भी नहीं जाएगा। अगले चैप्टर की तरफ चलते हैं। Chapter number six, nine marks, four objective आएंगे, पांच नंबर का एक क्वेश्चन आएगा। अब पांच नंबर का एक question, write five external sources of recruitment यानी भर्ती के पांच बाह्य स्रोत बताइए। Advantages and disadvantages of internal sources of recruitment यानी भर्ती के आंतरिक एवं आंतरिक स्रोत की विशेषताएं एवं आ, मतलब गुण एवं अवगुण बताइए। फिर आ, भर्ती के बाह्य स्रोत की गुण एवं अवगुण बताइए, advantages and disadvantages of external sources of recruitment. फिर difference between internal and external sources of recruitment यानी भर्ती के आंतरिक एवं बाह्य स्रोत के मध्य अंतर कीजिए। And difference between recruitment and selection, भर्ती एवं चयन के मध्य अंतर बताइए। तो ये हो जाएगा आपका चैप्टर नंबर सिक्स। फिर आता है chapter number seven, directing, ten marks का आना है, दो ऑब्जेक्टिव, दो नंबर का एक क्वेश्चन और तीन नंबर के दो क्वेश्चन। तो what are write the functions of supervisor, supervisor के क्या काम होते हैं। फिर differentiate between monetary and non monetary incentive यानी मौद्रिक अभिप्रेरण एवं अमौद्रिक अभिप्रेरण के मध्य अंतर बताना है आपको। उसके बाद write qualities of a good leader, एक अच्छे लीड नेता में कौन कौन सी विशेषताएं होनी चाहिए। फिर example of monetary and non monetary incentive यानी मौद्रिक एवं अमौद्रिक अभिप्रेरण के उदाहरण आपको बताने हैं। तो इस तरीके से आपका ये डायरेक्टिंग हो जाएगा। फिर कंट्रोलिंग की बात करें तो चैप्टर एट है आपका कंट्रोलिंग, एट मार्क्स का टोटल आना है, तीन नंबर का ऑब्जेक्टिव और पांच नंबर का क्वेश्चन। तो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कंट्रोलिंग यानी कि एक अच्छे नियंत्रण की मतलब नियंत्रण की विशेषताएं बताइए। Essential of ideal control system, एक अच्छी नियंत्रण प्रणाली की कौन कौन से महत्वपूर्ण गुण है ये बताना है। फिर स्टेप्स इन कंट्रोलिंग प्रोसेस यानी नियंत्रण प्रक्रिया में कौन कौन से चरण आते हैं। Relationship between planning and controlling यानी कि नियोजन तथा नियंत्रण में क्या संबंध है। और इंपॉर्टेंस ऑफ कंट्रोलिंग यानी कि नियंत्रण का क्या महत्व है। उसके बाद आते हैं आपका चैप्टर नंबर नाइन है फाइनेंशियल मैनेजमेंट। तो पहला सवाल है, आठ नंबर का आना है, चार ऑब्जेक्टिव और चार नंबर का क्वेश्चन। तो what are the objective of financial management यानी वित्तीय प्रबंध के क्या उद्देश्य हैं। इंपॉर्टेंस ऑफ फाइनेंशियल प्लानिंग यानी वित्तीय योजना के क्या क्या, क्या महत्व है। फिर factors affecting capital structure of company मतलब पूंजी संरचना को प्रभावित करने वाले तत्व लिखिए। फिर factors determining the amount of fix capital, स्थायी पूंजी की राशि को निर्धारित करने वाले तत्व लिखिए। और कार्यशील पूंजी को प्रभावित करने वाले तत्व लिखिए। तो ये तीन क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन पक्का आएगा आपके एग्जाम में, ठीक है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है तीनों में से। उसके बाद आगे चलते हैं, चैप्टर नंबर टेन है कैपिटल मार्केट। आठ मार्क्स में से तीन ऑब्जेक्टिव आएंगे और पांच नंबर का एक क्वेश्चन आएगा। तो पहला डिफरेंस है difference between primary market and secondary market, प्राथमिक बाजार एवं द्वितीयक बाजार के मध्य अंतर लिखना है। दूसरा है आपका capital market and money market में डिफरेंस क्या है, यानी पूंजी बाजार एवं मुद्रा बाजार में क्या अंतर है। फिर फंक्शंस ऑफ स्टॉक एक्सचेंज, इस स्कंध विपणी के क्या कार्य है। ऑब्जेक्टिव्स ऑफ सेबी, सेबी का क्या उद्देश्य है एंड सेबी का क्या कार्य है। सेबी यानी securities exchange board of India है ना, भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड। तो ये क्वेश्चंस आप कर लेंगे तो ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा। अब इलेवेंथ चैप्टर जो है मार्केटिंग मैनेजमेंट, दस नंबर का चैप्टर, दो नंबर का एक, दो नंबर के ऑब्जेक्टिव आएंगे और चार मार्क्स के दो क्वेश्चन। पहला है मार्केटिंग और सेलिंग में क्या डिफरेंस है, यानी विपणन और विक्रय में क्या अंतर है। Difference between brand and trademark, brand और ट्रेडमार्क में क्या डिफरेंस है। Characteristics of an ideal brand, एक अच्छे ब्रांड में क्या विशेषताएं होनी चाहिए। Factors affecting pricing of the product, किसी उत्पाद के मूल्य को निर्धारित करने वाले तत्व। Difference between advertisement and sales promotion, यानी विज्ञापन एवं विक्रय संवर्धन में क्या डिफरेंस है। फंक्शंस ऑफ लेबलिंग, यानी लेबलिंग के क्या कार्य हैं। And essential of a good packaging, यानी एक अच्छे पैकेजिंग में क्या विशेषताएं होनी चाहिए। तो ये हो जाएगा आपका बड़ा सा चैप्टर, लेकिन अगर आप इतने क्वेश्चन कर लेंगे तो यहाँ पर आपको दो क्वेश्चंस मिल जाएंगे। और अगला आखिरी जो चैप्टर है आपका कंज्यूमर प्रोटेक्शन, सिक्स मार्क्स में तीन तीन नंबर के दो क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव इस चैप्टर से नहीं आएगा। तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन किसे कहते हैं, कंज्यूमर प्रोटेक्शन का इंपॉर्टेंस क्या है, यानी उपभोक्ता उपभोक्ता संरक्षण का महत्व क्या है। राइट्स ऑफ कंज्यूमर यानी उपभोक्ता की क्या अधिकार है। रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ कंज्यूमर यानी उपभोक्ता के क्या दायित्व है। ऑब्जेक्टिव ऑफ कंज्यूमर एजुकेशन यानी उपभोक्ता शिक्षा का क्या उद्देश्य है। And structure of consumer forum, उपभोक्ता फोरम का स्ट्रक्चर यानी संरचना क्या है। तो अगर आप इतने क्वेश्चंस पढ़ लेते हैं तो आप 80 से ज्यादा मार्क स्कोर कर लेंगे। आपको अगर कोई डाउट है तो आप मुझे, मेरा नंबर है ये double eight three nine seven five six three seven three, इस पे आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं, आप पढ़ लें और मैं इसके ऑब्जेक्टिव के क्वेश्चंस भी जल्दी अपलोड कर दूंगा। Thank you very much.